साल 2024 में चातुर्मास की पहली ekadashi yogini ekadashi है। कहा जाता है कि योगिनी एकादशी पर नियम पूर्वक विधि अनुसार यदि व्रत का पालन किया जाए तो सभी कष्टों से छुटकारा मिल जाता है और भगवान विष्णु की कृपा सदैव बनी रहती है। योगिनी एकादशी पर कुछ चीजें निषेध बताई गई हैं तो वहीं चावल खाने से बहुत बड़ा दोष लगने की भी धार्मिक मान्यता है। इन सभी की जानकारी हमने हरिद्वार के ज्योतिषी श्रीधर शर्मा शास्त्री से की। उन्होंने क्या कुछ कहा है, सुनिए।
yogini ekadashi, सबसे पहले तो ये बतलाना अनिवार्य है, पूरे वर्ष में 24 ekadashi होती हैं, परंतु उनका फल अलग-अलग होता है। तो हमें महत्वपूर्ण बात यह है, जो चातुर्मास में जो ये yogini ekadashi का आगमन हो रहा है, आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष में yogini ekadashi का आगमन हो रहा है। तो yogini ekadashi का महत्व सबसे अधिक भगवान विष्णु भगवान जी से जुड़ा हुआ है। कोई भी ekadashi हो, वैसे तो सभी का फल बहुत ही अनुकूल होता है और ये भगवान विष्णु जी के लिए समर्पित है। yogini ekadashi को जब हम करते हैं तो उसका विधि विधान से भली भांति पालन करना चाहिए। जब yogini ekadashi आती है तो उस दिन हमारे प्रातःकाल से ही अच्छे आचरण हों, प्रातःकाल हम उठें, मन हमारा पवित्र हो और हमें उस ekadashi के संपूर्ण नियमों का पालन करना चाहिए। जैसा कि जो हमारी तुलसी होती है ना, तुलसी, उसको उस दिन स्पर्श नहीं करना चाहिए, ना उसके पत्ते तोड़ने चाहिए और नहीं उस दिन थोड़ा उसमें जल दें। पहले से ही जल समर्पित करना है तो उससे पहले कर सकते हैं। एक बात और महत्वपूर्ण है, दसवीं तिथि में ही हम तुलसी दल तोड़ सकते हैं, क्योंकि जो हम भगवान विष्णु जी के लिए हम प्रसाद का प्रसाद को बनाते हैं, उसमें तुलसी दल को मिलाना, उसमें मिक्स करना जरूरी है, क्योंकि तुलसी का और भगवान विष्णु का एक आपस में प्रगाढ़ संबंध है। इसीलिए क्योंकि बिना तुलसी के भगवान विष्णु की पूजा नहीं होती। जिस प्रकार से सत्यनारायण की पूजा में भी इस प्रकार का महत्व माना जाता है, तुलसी का इसमें समावेश करते हैं, तभी उस व्रत का महत्व होता है। एक तो कोई भी मांस मदिरा, कोई गलत चीज़ का आहार, प्याज, लहसुन इत्यादि, ये सब इनका निषेध होता है कि चावल बिल्कुल न खाएं और चावल खाना खाने का बहुत बड़ा एक दोष लगता है, क्योंकि अगर हम चावल खाते हैं ऐसा मानते हैं कि ये जैसे हमने कीड़े खा लिए हों, तो इसीलिए इसका एक दोष नहीं उतर पाता। योगिनी एकादशी को यदि हम बहुत ही एक नियम पूर्वक करते हैं और इसको निराहार अगर किया जाए, उससे इसका और महत्व बढ़ जाता है। एक और बात बताई गई है कि जो एकादशी से अगले दिन इसके व्रत दान का भी विधान है।